Hello and welcome back friends, standard 7th Sanskrit semester 2 chapter number first है प्रहेलिकाः। आज हम इस चैप्टर का फुल English Translation भी देखेंगे और हिंदी में explanation भी करने वाले हैं। प्रहेलिकाः इसका मीनिंग होता है puzzles या फिर riddles। एक के बाद एक सारी पोयम्स या फिर puzzles को हम सॉल्व करते जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है वृक्षाग्रवासी न च पक्षी राजः। वृक्षाग्रवासी उसका मतलब होता है कि वृक्ष के टॉप यानी कि ऊपर के भाग में रहने वाला, लेकिन वो पक्षी राज या फिर कहेंगे ईगल नहीं है। तो वृक्ष के ऊपर रहता है लेकिन वो ईगल नहीं है। त्रिनेत्रधारी न च शूलपाणि ही। त्रिनेत्रधारी उसकी तीन आंखें हैं लेकिन वो शूलपाणि, शूलपाणि यानी कि शंकर भगवान, लेकिन वो शंकर भगवान नहीं है। त्वग्वस्त्रधारी न च सिद्ध योगी ही, यानी कि चमड़े का वस्त्र धारण करता है लेकिन वो सिद्ध योगी नहीं है, कोई सिद्धि प्राप्त किया हुआ योगी नहीं है। जलम च बृभनम घटो न मेघः, यानी कि वो जल को धारण करता है लेकिन वो घट यानी कि घड़ा भी नहीं है और मेघ यानी कि बादल भी नहीं है। तो बोलो वो कौन है? तो आंसर आएगा कोकोनट यानी कि नारियल। अब हम English में Translation देखेंगे। He lives at the tip of the trees, यहाँ पे टिप भी लिख सकते हो और टॉप भी लिख सकते हो। But is not an eagle, the king of birds. He has three eyes but is not the holder of trident, यानी कि त्रिशूल को धारण करने वाला नहीं है। Lord Shankar. He wears a skin as a cloth but is not an enlightened ascetic, यानी कि वो साधु नहीं है, चमड़े का वस्त्र धारण करता है लेकिन वो सिद्ध योगी नहीं है। He holds water but is not a pot और अ क्लाउड। तो से who is he और who is it? तो आंसर आएगा ए कोकोनट, क्योंकि कोकोनट जो है वो grows on the top of the palm trees और उसकी तीन आंखें होती है और उसकी जो स्किन होती है वो covering with a shell and it holds water. तो आंसर आएगा ए कोकोनट। नेक्स्ट देखेंगे नर नारी समुत्पन्ना सा स्त्री देह विवर्जिता। नर नारी समुत्पन्ना इसका मीनिंग हम देखेंगे नर और नारी में से जिसका जन्म हुआ है, created born from a man and woman. सा स्त्री यानी कि वैसी स्त्री, that woman. देह विवर्जिता यानी कि देह यानी कि शरीर उसका नहीं है, विदाउट बॉडी है। अमुखी कुरुते शब्दम जात मात्रा विनश्यति। अमुखी यानी कि मुंह के बिना, विदाउट माउथ, वो शब्दम बात करती है, makes sound. जात मात्रा विनश्यति का मतलब है कि जन्म होते ही मृत्यु हो जाना। विनश्यति यानी कि डिस्ट्रॉयड, मृत्यु हो जाना। तो जन्म के बाद तुरंत ही वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो ऐसा कौन है, ऐसी स्त्री कौन है? इसका English translation देखेंगे। दैट वुमन क्रिएटेड और born from a man and woman, ऐसी स्त्री जो नर और नारी से जन्म हुआ है जिसका, लेकिन फिर भी वो बिना शरीर की है, without body, but still is without a body. In spite of being without a mouth she makes a sound and is destroyed as soon as she is born. Say who is she? यानी कि मुंह के बिना, विदाउट माउथ जो है वो बातें करती है, आवाज करती है और जन्म के समय ही नष्ट हो जाती है, यानी कि खत्म हो जाती है। तो बताइए वो कौन है? तो यहाँ पे आंसर आएगा a snap of the fingers, यानी कि चुटकी, हम जो हाथों से चुटकी बजाते हैं वो। कैसे? ए थंब मेल, एक थंब जो है, अंगूठा जो है वो मेल है और मिडल फिंगर जो है वो फीमेल है। इन दोनों के क्रिएशन से, इन दोनों का जब मिलन होता है तब जो है ये साउंड क्रिएट होता है। It has neither a body, उसकी कोई बॉडी नहीं है, उसका कोई माउथ यानी कि मुंह नहीं है, nor a mouth and is destroyed as soon as it born, जैसे ही उसका जन्म होता है वैसे ही उसकी मृत्यु भी हो जाती है उसी समय। तो इसीलिए आंसर आएगा snap of the fingers. Next है थर्ड नंबर, कृष्णमुखी न मार्जारी। कृष्णमुखी, कृष्ण यानी कि ब्लैक, काला रंग, तो ब्लैक उसका मुखी यानी कि फेस है, लेकिन वो मार्जारी यानी कि कैट नहीं है, बिल्ली। द्विजिह्वा न च सर्पिणी, उसकी दो जीभ है, द्विजिह्वा यानी कि जीभ, दो उसकी जीभ है, लेकिन वो सर्पिणी यानी कि फीमेल स्नेक नहीं है। पंचभत्री न च पांचाली, पंच यानी पांच, भत्री यानी कि हस्बैंड, उसके पांच हस्बैंड है लेकिन वो पांचाली, महाभारत में पांचाली आती है, उसके पांच पति होते हैं जिसके पांच पांडव होते हैं, उसका नाम है पांचाली। तो यहाँ पे कहते हैं कि उसके पांच हस्बैंड है लेकिन वो पांचाली नहीं है। यो जानाति सह पंडितः, जो इसको जानता है वो पंडित है यानी कि वो विद्वान है। Translation देखेंगे। शी इज ब्लैक फेस्ड यानी कि जिसका मुख ब्लैक है, काला है, but is not a cat, वो बिल्ली नहीं है, and has two tongues but is not a female snake, उसके दो जीभ है लेकिन वो फीमेल स्नेक नहीं है। She has five husbands but is not Draupadi, जिसको हम पांचाली कहते हैं उसका दूसरा नाम द्रौपदी है, तो वो द्रौपदी भी नहीं है। One knows her is a scholar, जो उसको जानता है वो स्कॉलर यानी कि विद्वान है। तो चलिए इसका आंसर देखेंगे। पेन यानी कि जो फाउंटेन पेन होती है उसका मुख आगे से काला होता है, उसकी दो जीभ होती है जैसा हम पिक्चर में देख पा रहे हैं आगे से। उसके पांच पति होते हैं, जो हमारे पांचों उंगलियां हैं वो उसके पांच पति हैं। नेक्स्ट पजल है दंते ही न, यानी कि जिसके दांत नहीं है, विदाउट टीथ, फिर भी शिला बख्शी, शिला यानी पत्थर होता है, पत्थरों को खा जाता है। निर्जीवो बहुभाषकः, जो निर्जीव है लेकिन बहुभाषकः यानी कि बहुत ज्यादा बोलना, बहुत ज्यादा बोलने वाला है। गुणस्यूति समृद्ध अपि का मीनिंग होगा गुण रूपी रस्सियों से बंधा हुआ, यानी कि जो लेजिस होती है, यहाँ पे इसका आंसर आएगा शू, तो शू में जो लेजिस बंधी होती है उसकी बात हो रही है। गुण रूपी लेजिस से वो बंधा हुआ है। पर पादेन गच्छति, दूसरों के पैरों से चलता है, दूसरों के पैरों से चलता है, अपने पैरों से नहीं चलता। तो यहाँ पे translation देखेंगे, the one who is without teeth but still eats stones, the one who has no life but is a chatterbox, यानी कि बहुत बातें करता है। The one who is tied यानी कि बंधा हुआ है, विद क्वालिटीज यानी कि लेसिस से, and the one who walks with another's feet, strangers feet, who is he, तो वो कौन है? तो यहाँ पे आंसर आएगा ए शू। शू के दांत नहीं होते फिर भी वो पत्थरों को तोड़ देता है, यानी कि खा जाता है। A shoe has no life but even then it makes a lot of noise. उस वो जीवंत नहीं है लेकिन फिर भी बहुत आवाज करता है, बहुत बोलता है। It is stitched with thread and walks with humans foot. वो जो है थ्रेड से बंधा हुआ है, रस्सी से, और दूसरों के पैरों से, स्ट्रेंजर्स के फीट से चलता है। नेक्स्ट देखेंगे, कस्तूरी जायते कस्मात् को हंति करिणाकुलम किम कुर्यात कातरो युद्धे मृगात सिंहः पलायनम। तो यहाँ पे इस रिडल के अंदर हमें तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं और तीनों का आंसर भी इसी पजल के अंदर ही हमें मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कस्तूरी जायते कस्मात् यानी कि from where is musk produced. Kasturi किसमें से उत्पन्न होती है? कस्तूरी जो है वो हिरण यानी कि मृग के नाभि में से उत्पन्न होती है। कस्तूरी एक पदार्थ है। सेकंड है को हंति करिणाकुलम यानी कि who kills a herd of elephant. को हंति करिणाकुलम यानी कि इसका मतलब है हाथियों के झुंड को कौन मार डालता है, हाथियों के ग्रुप को कौन खत्म कर देता है। तो यहाँ पे आंसर आएगा शेर, लायन। थर्ड क्वेश्चन है किम कुर्यात कातरो युद्धे कातरो यानी कि कायर, और युद्ध में क्या करते हैं, किम कुर्यात यानी कि क्या करते हैं, कायर इंसान युद्ध में क्या करते हैं, इसका आंसर आएगा पलायनम, जो हमारे पोयम का लास्ट वर्ड है पलायनम। तो तीनों के तीनों आंसर जो है वो हमें पोयम में से ही मिलते हैं। फर्स्ट है कस्तूरी जायते कस्मात, उसका आंसर होगा मृगात, यानी कि सेकंड लाइन में हमारा लास्ट से थर्ड वर्ड है। को हंति करिणाकुलम, इसका मीनिंग होगा कि हाथियों के झुंड को कौन मार डालता है, तो आएगा सिंह, जो हमें लास्ट से सेकंड वर्ड है। किम कुरियात कातरो युद्धे, कायर लोग युद्ध में क्या करते हैं, तो सेकंड लाइन में लास्ट वर्ड है पलायनम। तो तीनों के तीनों आंसर जो है वो हमें इसी पोयम में से मिल गए हैं, जिसको हम कहेंगे अंतर आलाप, यानी कि जो रिडल होती है, जो पजल होती है, उसी के अंदर हमें आंसर मिल जाते हैं। तो अब हम English translation देखेंगे। From where is musk produced, who kills a herd of elephants, what does a coward do during war, तो from a deer a lion runs. अब हम आंसर देखेंगे। Three questions have been asked in this puzzle and their answer are given one by one. तो फर्स्ट का आंसर है musk is created in the navel of a deer, मृग की नाभि में से जो है वो हमें कस्तूरी प्राप्त होती है। सेकंड है ए लायन, शेर जो है kills a herd of elephants. और थर्ड है a coward runs away during battle, कायर जो है वो युद्ध के दौरान भाग जाते हैं। This is an internal answer, यानी कि अंतरालाप पोयम है। Thank you so much for watching friends. ऐसे ही हमने सारे चैप्टर्स की वीडियोस बना के रखी है, जिसकी फुल प्लेलिस्ट की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। रेगुलर हमारी वीडियोस देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। Thank you so much.